Hello everyone तो यहार आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ वो 10 mistakes जो कि students अपने English के board के exam में कराते हैं बहुत simple सी बाते होती हैं बड़ी easy सी बाते होती हैं बट वो mistakes आपके तो efficiency फ़तम कर देती हैं या फिर आपके marks cut वा देती हैं तो इस वीडियो में वो हम 10 important बाते देखेंगे तो चलो यार वीडियो को start करते हैं तो यार वीडियो को start करते हुए हमारी सबसे पहली mistake जो बच्चे कर जाते हैं भाई panic करना panic करना आपका पूरा exam डुबा सकता है एक panic attack आपकी हालत खराब कर सकता है तो भाई देखो सबसे पहली बाद पैनिक कब करते है बच्चे जब किसी एक कोशन में एक आंसर में बहुत जादा एक्सेसिव टाइम लग जाए तब बच्चे पैनिक कर जाते हैं अगर आपको एक आंसर में एक्सेसिव टाइम लग रहा है तो अपने दिल को है टोटल टाइम वह रिडिउस कर दूगा या अपना पूरा टाइम जो है वहां से कंपेंसेट कर लूगा और अगर मानों किसी आंसर में आपको बहुत जादा टाइम लग रहा है आपका नहीं दिमाग चल पा रहा तो ये भी एक अपने आपको जूटी तसली दे लो चाहे आप अपने आपको तसली दे लो कि यार शायद मेरी किसमत अच्छी निकल जाए और मैंने जो गलती कर दिया ये जो एरिया नहीं हो रहा है इसको टीछर दो करके पूरा फॉरफ पूरत की बोच मैं ऐसा होता तो बहुत जहादा है थीक्ते तो आपको बस अपने हैं दो से थीम एनिट बिल्कुल पूरा ब्रेक लेना ठीक है एक बर यांखे बंद कर लेना एक दूमेड के लिए और यह भी बूल जाना कि आप एक दो मिनट के लिए आखे बंद करके अपने आपको एक बरी रिफ्रेष कर लेना एक बरी अपने आपको थोड़ा सा माइन ला तो summary हमें हमेशा कहां से लिखना हो ती मैंने को जो हम नन्होत बनाई हैं 저 हमें नोट्स में अ辉कने के मौने के खर में करके summary होती है आगर आगर को यह प्रमीन पॉइलिव हासी capable लेखा हो धाग सकते हो यह कि से ही लिखनी है अच्छा एक कोश्चन पर बहुत ज्यादा मैं देख रहा था कमेंट सेक्शन में आया था कि भाया क्या टाइटल की समरी लिखनी होती है मैं आपको बता देता हूं देखो यार आपको टाइटल आपको समरी का टाइटल नहीं लिखना होता ठीक है मैंने टाइ जो cbse checkers के पास जाता है कि भई कैसे आपको check करने बच्चों के papers ठीक है तो अगर हम यहां पर आये और हम यहां पर देखे कि note making के लिए क्या कहा है note making के लिए यहां पर इन्होंने सीधा सीधा कहा है कि बच्चों को title का एक मार्क देना है, तीन मार्क कॉंटेंट का, और एक मार्क देना है, अब्रिवेशन और सिंबल का, ठीक है, बट अगर हम यहां पर समरी के यहां पर मार्किंग स्कीम देखे, तो समरी में सीधा सीधा लिखा हूँ है, कि कॉंटेंट का तीन नंबर और एक्स्प्रेशन का दो और इस साल तो note making 6 नंबर की है और हमारी summary 4 नंबर की है तो summary में आपको title लिखने की कोई need है नहीं आप सिरफ पर समरी लिख दो कैपिटल में अंडराइं करके और फिर समरी लिखना चालू कर दो और अगर आप टाइटल लिख भी दोगे तो भी आपको कोई ऐसा बेनेफिट नहीं मिलना और नहीं लिखोगे तो भी आपके मार्क्स नहीं कटने हैं ठीक है और ये चीज़े मैं आपको क्लियर बोल दूँ यार अपने मन से याप किसी की सुनी-सुनाई बात नहीं बता रहा आपके आगे CBS के ओफिशल मार्किंग स्कीम से देख के बता रहा हूँ आपको मैंने दिखाई भी है आप डाउनलोड लिंक में नीचे प्रोवाइट भी कर दूँगा हम इसको कहीं बारी रेफर करेंगे अब अच्छा अब तीसरी हमारी चीज़ क्या है कि हम सफीशेंट गैप्स नहीं लीव करते हमारे अंसर शीट में अलग अलग जगाओं पे कैसे आपको गैप्स चोड़ने यहां पर मैं आपके लिए 2019 की जो टॉपर की अंसर शीट वह में लेके आया हूँ सबसे पहली बात आपको हर सब पॉइंट के बाद मतलब हर सब आंसर के बाद मतलब हर कोशन के एक पार्ट के बाद एक ब्लैंक लाइन छोड़नी है और यह पार्ट अलग है ठीक है चेकर को देखने में बहुत असानी हो जाती है अगर आपका एक कोशन खतम हो जाए तो फिर आपको क्या करना है दो लाइन छोड़नी है और बीच में पैंसिल से पैंसिल से स्टेट लाइन की देनी है ताकि चेकर को यह पता चल जाए कि आप आपका आंसर कम्प्लीट हो गया है ठीक है और ऐसे ही अगर आपकी राइटिंग सेक्शन में हम लॉंग राइटिंग कॉम्पोजिशन की बात करें तो आपको पैरग्राफ जब आपका एक पैरग्राफ एंड हो तो दूसरा पैरग्राफ लाइन छोड़के स्टार्ट करना ह आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना कि भाई आप बिल्कुल अगले लाइन से स्टार्ट कर दो टीचर को क्लियर ली पता चलना चाहिए कि आपका पैरग्राफ खतम हुआ है ठीक है और एक गलती और बहुत बच्चे करते हैं स्टॉपर ने देखो यह नहीं कर रखी देख से स्टार्ट करें और हर सेक्टे के इन्ड में है यहां पे mark फेंड हुआ है तो स्क्षिन इंड हरो अगर्श चाहो तो नीचे पी HIS ओ सप्याह न ने पे ऑलोसफ सार्मी अप ऑन थार देखो में ones ग्फॉर्चफ मिसेक इन अन यह वाले ठीक हैं कामवल tat और ऐसिग Kr homemadeップ पूरा सब्जक्त लिखना है और इसे अंडरलाइं करना है और यह चीज आप पिछले साल के 2015-2019 के टॉपर की आंसर शीट आनलाइज करोगे मैं आपको डाउनलोड निचे दे दुगा उनमें भी आप यह ही देखो कि सब ने सब किसी ने लिखा है आप सब्जक्त लिखा हुआ है दूसरी हमारी Цहा हमारी अगर अब कुछ बच्चों के लिए बीकुल तो यहां तो लगए आपको याद करने के टेक्निक है कि पाल पाल अमीश पाल अंकिता पाल लवी पाल अपका जो है वह प्रिंसिप ने बायते हो तो जब आपका जो moral values है जिनके according अपने decisions लेते हो ठीक है आपका then और then ठीक है ठीक है ये वाला then जो होता है comparison के लिए और ये वाला then जो होता है ये होता story के लिए कि एक चीज के बाद दूसरी चीज क्या हो रही है ये वाला then बताता है और जब हम कोई दो चीजों को compare करते तो ये वाला then बताता है ठीक है there और there ठीक उनकी प्रॉपर्टी है ठीक है हमारी वर्ड लिमिट मैनेजमेंट के ऊपर बहुत कन्फ्यूजन है अभी भी बच्चों में मैं इसको बहुत क्लियर करना चाहता हूं इस वीडियो की तरू सबसे पहली बात देखो आपको वर्ड लिमिट तीन कोश्चंस में एकसीड बिलकु और पोस्चर ठीक है इन में आपको वर्ड लिमिट एकसीड नहीं करनी है यह जब बात आजाती है हमारे लॉंग कॉम्पोजिशन की हमारे लेटर की हमारी डिबीट की हमारी आर्टिकल की स्पीच की ठीक है और हमारे आजाते हैं रीडिंग सेक्षन के कोशन या राइइटि literature section के question तो उस case में क्या करना है आपको जो अपर word limit है ठीक है आपको अपर word limit में answer लिखना है जैसे अगर आपका डिबेट का question है कि 200 words में answer लिक्षो तो आपको 200 words के around 200 से 200 word में answer लिखना है ठीक है अब बच्ये बहुत आरे एक्सीड क्लियरली लिखा हुआ है CBC ने चेकर्स को कि वर्ड लेमिट एक्सीड करने के आपको नंबर नहीं काटने हैं बच्चों के हाला कि इनों ने आगे ये भी लिखा है कि अगर बच्चा एकनॉमिक या प्रिसाइज लिखे तो उसको डियू क्रेडिक देना है बट अग लिखा हुआ है और एक्सीड हो जाए तो कोई टेंशन है नहीं पर अगर आप वो स्टूडेंट हो जिसको पता है कि मैं ग्रामेटिकल या फिर स्पेलिंग में स्टिक्स करता हूं तो बिल्कूल बड़ा अंसर मतलिक आना क्योंकि बड़ा अंसर का मतलब यह है कि आप से गल बड़ा अपे भर मैं हमेशें अपनी वुडियों में क्या कहता हूं अपना दिमाग फ्रिज में नहीं चोड गे आना अपना दिमाब अपने साथ लेके चलना है सेनरीयो को समझना पश्यन को समझना अपनी सिटूयेशन को समझना और उसके vakमाम जॉक्करन वो करना थीक है देखो यार अगर मानो आपसे कोई आप वर्ड की गलती कर दो ठीक है तो आपको ओवर्राइट बिल्कुल नहीं करना ओवर्राइट का मतलब क्या है जैसे आपको यहां पर ब्रेक लिख दिया अब आपको याद आ रहे तो आप बीच में ऐसे ए गुसाने में लगे वी हो ठीक आंसर जो वर्ड है वो लिख दो जैसे इस टॉपर ने हां करा हुआ है और पैनिक बिल्कुल मत करो देखो हम हमेशा कहते हैं हर टीचर हमेशा कहते हैं कटिंग्स आपको अवाइट बिल्कुल करनी है पर कटिंग्स अगर हो जाए तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी बिल्क करोगे तो कोई आपको पैनिक करने की जूरत नहीं है 7th point क्या है no need to change answer if reading section of reading section if you pick it directly from the passage कहने का मतलब क्या है कि देखो मैंने observe किया है कि कहीं बारी बच्चे क्या करते हैं जो हमारा reading section के unseen passage को questions होते हैं ठीक है उसमें वो क्या करते हैं कि अपनी questions का ना कभी का वार answer सीधर directly passage passage की लाइन ही होती है ठीक है तो बच्चों का क्याटर लगता है कि यार मैं exact copy paste करूंगा तो फिर क्या पाता मेरे marks कट जाए इसलिए वो अपने answer को ना थोड़ा बहुत change करने के कोशिच करते हैं वो थोड़ी बहुत जो passage की line direct answer है उसको लिखने की बजाए थोड़ा बहुत चेंज करते हैं उसमें गलती कर देते हैं तो मैं आपको यहां पर क्या बताना चाहता हूं कि भाई clear words में में बताता हूं अगर unseen passage के question है और उसका जो answer है passage की directly कोई line है और आपको लग रहा है copy paste करने की ज़रूरत है तो बिलकुल copy paste कर देना again marking scheme में देखो यहां पर आपकी unseen passage में क्या लिखा हूँ है cbsc वालों अपने checkers के लिए no marks should be deducted for mistake in usage and grammar spelling और word limit ठीक है full marks may be awarded if a student has been able to identify core idea अच्छा अब आगे if a student literally lifts a portion of given passage as an answer to a portion no marks to be deducted for it for this as long as it is relevant तो यहां पर बहुत clearly लिखा हुआ है कि भाई अगर बच्चे ने बिलकुल passage से line lift करके डाल दी है ठीक है और अगर उसने क्या कहते है उसका answer ठीक है तो उसके कोई marks कटने नहीं चाहिए उसको marks मिलने चाहिए ठीक है बस आपको क्या करना है कि यार देखो ऐसा नहीं है कि आ लिटरली वो line सिर्फ डाल के answer खतम कर दो ठीक है आप वो literally कोई भी अगर passage की line है वो आप डाल के copy paste कर सकते हो पर उसके आगे पीछे भी थोड़ा चीजों को explain करने की कोशिश करना ये मत करना कि बिलकुल सिर्फ वोई line डाल दी passage की और कुछ लिखा ही नहीं और वोई answer करके आपने done कर दिया ठीक है आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक वीडियो में बने विए हो तो मुझे उमीद है कि हाँ अभी तक आपकी वीडियो ने help करी है तो यार अपने busy schedule से जरा 2 second निकाल के वीडियो को like कर दो इससे थोड़ी मेरी भी help हो जाएगी और अगर आ अब हमारा 8 यह बहुत ज्यादा जुरूरी है carefully read all the instructions specifically in writing section देखो आपको सारे instructions पढ़ने के लिए बहुत time मिलता है ठीक है तो आपको starting में जो time मिलता है आपको अपने instructions जो आपकी answer शी book पे लिखे होंगे बहुत सारे बू लिखे होते हैं आपके question paper पे भी लिखे होते हैं व करते कि यार वही तो चीज है पर वह change हो जाती है और especially writing section में तो जो जो हर question को पूरी एक एक लाइन डंग से पढ़ लेना क्योंकि कभी गार हम जल्दी जल्दी में क्या गलती करते है question पूरा लिखा है जैसे debate का पूरा question लिखा है फिर ending में क्या line लिखे होती है write a debate in 150 to 200 words औ पर हम जल्दी जल्दी में क्या करते है write a debate पढ़ लेते हैं उसके आगे की line पढ़ते हैं और फिर answer लिखने बैठ जाते हैं पर उसके आगे की line में क्या पता नाम दे रखा हो क्योंकि मैंने आपको पुरानी videos में बताया था अगर question में नाम दे रखा है writing section के अगर आपने व देखा होता है छे में से चार करो बच्चे नहीं पढ़ते हैं और छे के चे कराते हैं तो यह गल्तिया अवाइट करनी है अच्छा एक चीज हालाकि यह बहुत रेयर और भेवकुफी भरा case है पर यह भी होता है अपने सारे pages को देख लेना thoroughly अपने सारे pages को thoroughly देख लेना question paper पर के यह मत जियूम करना क्योंकि यह चीज आपको बहुत फनी बताता हूं मेरे कजन के साथ हुई थी कि उसने पूरा English का paper complete कर ले और question paper मतलब पूरा submit करने के बाद बाहर निकल के वो देख रहा है कि last page पे बिल्कुल पीछे वाले page भी questions थे उसने वो question attendee क्योंकि इसको लगाता कि पीछे paper खतम हो गया है तो ऐसी गलतियां हो जाती है तो ऐसी गलतियां बिल्कुल भी मत करना avoid बिल्कुल धंग से देख लेना ठीक है अब इसी ने अपनी answer की में अपनी marking scheme में clear लिए बात लिखी है अभी मैं आपको पढ़वा भी देता हूं और एक और चीज एक चीज में मैं देख रहा हूं comment section में हद से अधर debate चल रही है कि पहले हमारे letter writing के format में subject आएगा या Salutation आएगा या Salutation आएगा अब मैं इसका आपको द इसी ने release किया था उसकी marking scheme में release करी थी उसका ये मैं आपको लाके दे रहा हूं अपनी मर्जी से नहीं दे रहा आपको नीचे download link भी दे दूँगा उस हमारी marking scheme में क्या दे रखा है letter का हिनोंने format कि पहले sender address फिर date फिर receiver address फिर subject या heading फिर salutation अब भाई CBSC ने directly कह रहा है अप 2020 के अपने official sample paper की answer sheet में ये दे रखा है तो अगर आप अभी भी confused हो रहे हो तो आप बेफाल तुमें confused हो रहे हैं आपको misguide हो रहे हो लेटर मतलब जब आप exam दे के बाहर निकल जाओ paper को बिलकुल discuss मत करना या फिर paper को किसी तरीका का analyze मत करना अपने दोस्तों के साथ या फिर अपने teachers के साथ क्योंकि अगर आप से कोई गलती हो गई होगी ठीक है जो आपको realize नहीं होई है वो बाहर में पता चलने पर आपका confidence down होगा आपका moral down होगा भाई ऐसे जब paper दे के निकल जाओ ना तो ऐसे निकलना कि भाई ऐसा तो subject exist ही नहीं करता था मेरी जिंदगी में English का paper हो चाहे Maths का हो जब exam दे के निकल गए तो सीधा घर पहुच जाओ और आपने दोस्तों के साथ छोले बटूरे खाने चले जाओ पर आपको किसी भी कीमत पर अपना ऐसे discussion करना ही नहीं है यह भूल जाना कि ऐसे subject का मैंने paper भी दिया था क्योंकि discussion को फायदा नहीं है पता चला आपके अगले subject के लिए और आपका confidence down हो गया अचा एक मैं आपको और extra tip देना चाहता हूं bonus tip देना चाहता हूं अगर आप अगर आपको कॉलेज जाना है तो फिर यह फायदा नहीं है जब तक आपको इंडिया को कोई अच्छा कॉली ना मिले admission के लिए तो भाई अपनी preparation board खतम होते ही चालू कर देना बिना किसी delay के लिए और मैं आपको एक चीज़ बाद रहा हूं जो बच्चे entrance exam देने वाले हैं जितने भी management exam से नासी मुझी सिंभाइसिस क्राइस्च आईपी निवर्सिटी या और कोई entrance exam हमारा online crash course अभी एवलेबल है उसमें हम आपको दे रहे हैं video lecture सारे topics के ओपर जो आपके entrance exam में आने हैं हम आपको देंगे book set आपकी पूरी preparation और practice के लिए तो अगर आप अपनी seat reserve करना चाहते हो तो भाई आप इस number पर whatsapp drop कर सकते हो फीस इस course के सिरफ 5500 rupees है तो best of luck guys and bye